कि आशुतोष ने भी जिस चीज का जिक्र किया उस तरफ इशारा एक तरह से किया कि टू नेशन थ्योरी केवल जिन्ना की बात नहीं थी बल्कि सावरकर की भी बात थी, और ये उनके बारे में,
सावरकर ने पहले कहा था 1937 में।
लेकिन इसको बहुत लोग इसको रिफ्यूट भी करते हैं, कहते हैं कि ऐसा नहीं रहा है। इसीलिए मैं हिंडोल में आपसे पूछना चाहती हूं कि अव्वल तो टू नेशन थ्योरी जो सावरकर को एट्रीब्यूट की जाती है, और दूसरा हिंदू राष्ट्र में धर्म कितना और जीने की पद्धति, मतलब एक थियोक्रेटिक नेशन की बात हम नहीं कर रहे हैं शायद यहां पर, या कर रहे हैं।
देखिए, पहले तो मैं आशुतोष जी से विनम्र निवेदन करूंगा, आजकल बहुत नॉर्थ इंपोजिशन ऑन साउथ ये सब बात होता है टीवी चैनल में, तो हम बंगाल में बैठे हैं, आशुतोष जी ने कहा कि तुलसीदास के समय में ये हुआ, आदि शंकराचार्य के समय में ये हुआ, पर बंगाल में बैठे एक बंगाल का उदाहरण देते हैं ताकि साउथ या नॉर्थ इंपोजिशन ईस्ट के ऊपर ना हो। देखिए, आशुतोष जी शायद भूल गए हैं कि बंगाल में वो हमेशा कहते हैं कि ये सिर्फ तोड़ने वाली बात है, तोड़ने वाली बात है। अच्छा, हमारे इस बंगाल से एक ऋषि निकले थे, श्री चैतन्य महाप्रभु। श्री चैतन्य महाप्रभु का भी अगर आप जीवनी पढ़े, उनके ऊपर भी खैर बहुत सारे आ, उनके भी प्रॉब्लम्स थे, पर उनका एक डिसाइपल था, उनका एक डिसाइपल था जो किसी और धर्म से उनके पास डिसाइपल आया था। तो ये इंक्लूसिविटी तो है हमारे समाज में। आशुतोष जी जो एक्सक्लूशन देखते हैं वो इंक्लूसिविटी है हमारे समाज में। और आशुतोष जी कहते हैं कि हिंदू जहां जब जहां पे शब्द लिखा गया है वहीं से शुरू हुआ। एक बात बताइए, जब शिवाजी महाराज कह रहे थे हिंदावी स्वराज्य, क्या कह रहे थे वो? जब विजयनगर किंगडम में लिखा गया हिंदू राया सुरत ना आया, क्या कह रहे थे वो लोग? तो ये अगर आप वो डेडलाइन देखने जाएं, ये वो ऑक्सीजन वाली बात हो जाती है। जहां जहां अत्याचार हुआ, जहां जहां ऑपरेशन हुआ, जहां जहां लगा कि डिफेंसिव एक फोर्स चाहिए, वहां पे ये प्रश्न उठा और इसका एक लंबा इतिहास है। अब कोई मिटाना चाहे वो अलग बात है, पर इतिहास तो है और ये इतिहास इंपॉर्टेंट है। ये इतिहास हमें समझना है टू अंडरस्टैंड आज तक कहां, आज तक, आज तक के मंच पे आज तक कैसे हम पहुंचे, तो ये तो समझना पड़ेगा। और ये गांधी जी की बात कर रहे थे, चलिए गांधी जी सर ने पाकिस्तान के बारे में बात किया, तो मजेदार बात यह है कि पहली बात तो सावरकर जी ने पहले दो टू, टू नेशन थियरी के बाद में नहीं कहा था। सर सैयद, इकबाल वगैरह, आप पढ़िए चिट्ठी, इकबाल जो लिखते हैं जिना के बारे, जिना को, वो क्या लिखते हैं आप पढ़िए।
इकबाल के चिट्ठी में पूरा लिखा हुआ है, वो डिफाइन करते ही कैसा होगा, वो अलग बात है, चलो वो भी है। अंबेडकर जी और गांधी जी के बारे में बात होता है। अंबेडकर का हम सब समझते हैं और सब पढ़ते हैं, पर अंबेडकर जी ने जो पाकिस्तान के बारे में लिखा था वो हम कभी नहीं पढ़ते, वो एकदम छुप जाता है बात। अंबेडकर जी ने जो गांधी जी के बारे में मोपला रायट्स के बारे में लिखा था वो हम छुपा देते हैं बात। तो मेरी विनम्र निवेदन होगा आशुतोष जी से, इतिहासकार के नाते, इतिहास अगर हमें टटोलना है तो पूरी तरह इतिहास टटोले, वो तो बहुत कुछ निकलेगा उसमें से। एक तरफ यूनिडायमेंशनल इतिहास देखने तो, तो प्रॉब्लम है।